नरेंद्र मोधी के आग्माई में लगातार तीसरी बार एंडिये सरकार सत्ता समाल चुकी है ये मोधी के नए मंत्री मंडल में उनके अलावा 71 मंत्रियों को शपत दिलाई गई इनमें 30 केमरेट मंत्री शामिल है मोधी 3.0 सरकार में OBC के 27, SC के 10, ST के 5 और अल्प संक्यक समुदाय से 5 मंत्रियों को शामिल किया गया है हाला कि मुस्लिम समुदाय से किसी भी चहरे को जगा नहीं मिली इसके अलावा शेत्री समी करण का भी ध्यान रखा गया दक्षिन के राज्यों से भी मंत्री बनाए गये है साथी उन राज्यों पर भी खास ध्यान दिया गया जहां कुछ महीनों में शुनाव होने वाले है इसी साल हरियाणा में शुनाव होना है जहां पर बीजेपी पिछले 10, 7 से लगातार सत्ता में है पिछले बार लोग सबाश्यों में बीजेपी को सबी 10 सीटों पर जीत मिली थी हालाकि इस बार उसे चटका लगा है और महस पाथ सीटों से ही संतोश करना पड़ा लेकिन विधास सबाश्यों साधने के लिए हरियाणा से तीन मंत्री बनाए गए है अई बीजेपी ने मद्य प्रदेश में देहासिक जीत हासल की पिछली बार पार्टे की 29 में 28 सीट पर जीत हुई थी लेकिन इस बार बीजेपी ने सबी 29 सीटों पर जीत हासल की लिहाज़ा वहाँ से 6 मंत्रियों को मंत्री परशन में जगा दी गई है जिसमें हेवी बेश शिवरासिक चोखान भी शामिल है उन्हें केवरेट में भारे भर कम मंत्राले मिलने की उमीद है अपने महान रास्ट की सेवा करने का अफसर मुझे प्रदान मंत्री जी ने दिया है उनके नेतरत्म में भारत नई उचाईयां छुएगा और मेरा अपना विस्वास है कि भौतिक्ता की अगनी में दग्द विस्व मानवता को सास्वा सांती के पत्का दिगदर्सन कराएगा दिन और रात अपनी सम्पून शमता के साथ परिस्रम करके अपने देश के लिए और अपनी जनता के लिए प्रधान मंत्री जी के मार्ग दर्शन में और नित्रत्व में बहतर से बहतर करने का प्रयास करेंगे यूपी में इस बार बीजेपी को छटका जरूर लगा लेकिन पार्टी ने सबसे बड़े राजु से सबसे ज्यादा मंत्री बनाने का फैसला लिया जिसमें जातिय समी करण और सायोगी दलों की हिसेदारी का भी खयाल रखा गया राजपो समाच से दो मंत्री राजना सिंग और कीर्ती वर्दन सिंग को बनाया गया ब्राह्मन समाच से एक मंत्री जितन प्रसाथ को बनाया गया सिख समाच से एक मंत्री हरदीव सिंग पुरी को बनाया गया जो यूपी से राजसाबा सांसद है जाट समाच से एक मंत्री जन चौधरी को बनाया गया जो सहयोगी दल आरलडी से आते हैं राजमंत्री स्वतंत प्रभार, कुर्मी समाच से दो मंत्री अनुक्रिय पर्टेल और पंका चौधरी को बनाया गया लोधी समाच से एक मंत्री बियल वर्मा को बनाया गया दलिश समाच चे दो मंत्री एस्पी सिंग बगेल और कमलिश पासवान को बनाया गया है अगले साल बिहार में भी चुनाव होना है लिहाज़ा बहां के समीकरण को विसादने की कोशिश की गई यूपे के बाद सबसे जादा आठ मंत्री बिहार से बना गए जिसमें सहयोगी दलोक भी इससे दारी बराबर की है मिहार से आठ मंत्रियों में भो मिहार जाती से दो मंत्री गिरिराग सिंग और ललन सिंग बनाया गए है ब्रामन समाच से एक मंत्री सतीष दूबे बनाया गए यादव समाच से एक नित्यानंद राय बनाया गए EBC वर्क से दो मंद्री रामना ठाकुर और राज भूशन दिशान बनाय गए हैं जबकि दलित समाद से दो मंद्री चिराभ पास्वाड और जीतन राम मांजी बनाय गए है जिस प्रकार से परधान मंद्री जी संकल्पित हुय हैं कि पहला टर्म और दुसरा टर्म से ज़्यादा आगे कठी कदम उठाना है ताकि भारत को जो इग्राहमा पोजीशन में था आर्थिक विवस्था के सिल्चिले में दस व्रस में पांचमा अस्थान पर ले आये हैं और आज नरेंद्र मोदी जी की एकदम दिल संकल्प है कि 2024 से 2029 के बीच में हम भारत को संसार का तीसरी अर्थिक विवस्था के रूप में ले आएंगे महराष्टर में भी इस साल चुनाव होने वाले हैं लिहाजा वहाँ का भी ध्यान रखा गया वहाँ से छे मंत्रियों को शामिल किया गया जिसमें बीजेपी से पार शिवसीना से एक राजमंत्री स्वतंत्र प्रभार बनाए गए लेकिन बीजेपी से स्वतंत्र प्रभार का राजमंत्री का ओफर मिला अब चुकि प्रफुल पटेल यूपीय सरकार में केबिनेट मंत्री रह चुके हैं लिहाजा वो स्वतंत्र प्रभार की राजमंत्री नहीं बनना चाहते पार्टे बाद में मंत्रीपत की ओफर पर फैसला लेंगे चाहिए एंसीपे के मंत्री परिशन में शामिल होने से कई तरक याड कले भी लगी नाराज़की की बात भी कही गई विपक्ष न इसे लेकर तंजबिका से जिसके बाद खोल प्रफूल पटेल ने सफाई दी हमको राज्य मंत्री स्वतंतरप्रभार की बारे में सूचना मिली लेकिन मैं स्वयम भारत सरकार का कैबिनेट मंत्री पहले रह चुका हूँ और इसलिए हमने उनको यही कहा कि भई देखिये ये आपने जो आफर दी है हमें खुशी है कि आपने हमको एक सूचना बेजी लेकिन मेरे लिए थोड़ा ये कठिन है कि हम ये पोस्ट को हम कोई ऐसा मध्वेद नहीं है कोई मतलब जो भी कोई अटकर ले लगाई जारी ऐसी कोई भी बात नहीं है सब कुल मिलाकर मोधी सरकार का मंत्री परिश्वत आगा ले चुका है उमीद है कि आज मंत्रालियों का मट्वारब ही हो जाए उसके बाद मोधी 3.2 का कनपत शुरू हो जाएगा जिसके तैयारी पीएम ने खुल कर रखी है 100 दिन का अजिंडा पहले से ही तैयार है दिलचस्प ये देखना है कि किसके हिस्से कौन सा मंत्रा ले आता है